Hello everyone, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल apna safar 786 में। आज हम एक और TAROT CARD READING कर रहे हैं और इसमें देखने की कोशिश करेंगे AAJ SHAAM आपके पार्टनर आपके बारे में किससे और क्या बातें कर रहे हैं। ओके व्यूअर्स, चलिए निकालते हैं कुछ कार्ड्स और देखते हैं। सो, जब तक मैं कुछ कार्ड्स निकाल रही हूँ आपके लिए, आप अपने पर्सन को विजुअलाइज करते रहें और पॉजिटिव माइंड के साथ इस रीडिंग को देखें। ये रीडिंग जनरल है, collective लेवल पर है, timeless है और सभी zodiac signs के लिए है। आपका जो भी zodiac साइन है, ये रीडिंग आप सभी के लिए रहने वाली है और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, इसलिए मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सब इस रीडिंग को देख सकते हैं। बस आपको करना ये है कि जिसके लिए भी आप इस रीडिंग को देख रहे हैं उसे विजुअलाइज करते हुए देखें। आप अपने एक्स के लिए देख सकते हैं, नेक्स्ट पार्टनर के लिए भी देख सकते हैं और जिसके साथ भी इस वक्त आप रिलेशनशिप में हैं उसके लिए भी देख सकते हैं। ओके व्यूअर्स, हमने यहाँ पर कुछ कार्ड्स निकाल लिए हैं और जो हमारे पास कार्ड्स आए हैं वो आए हैं the fool, queen of wands, the sun, eight of cups, king of wands and the emperor. Okay, बिना टाइम वेस्ट किए रीडिंग स्टार्ट करते हैं हमारे द एम्परर के कार्ड से। यहाँ ना काफ़ी सारे लोगों के लिए मुझे ऐसा लगता है जिस पर्सन के लिए भी आप इस रीडिंग को देख रहे हैं वो काफ़ी ईगोइस्टिक हो सकते हैं, कंट्रोलिंग नेचर है उस पर्सन का और इस पर्सन ने आपको भी कंट्रोल करने की काफ़ी कोशिश की है, जिसके चलते ना आप दोनों के रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम्स भी आई हैं और इस पर्सन ने ना अपने ईगो और घमंड में आकर भी आपको कुछ ऐसी बातें भी बोल दी हैं जिसकी वजह से ना आप इनसे नाराज़ हो सकते हैं। यहाँ किंग ऑफ वैंड्स भी आया है, तो यहाँ ये अपने एक ऐसे फ्रेंड से आपके बारे में बातें कर रहे हैं जो लव गुरु हो सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है वो काफ़ी अच्छी मतलब एडवाइस दे सकते हैं किसी को भी, उनको लव एंड रिलेशनशिप के बारे में काफ़ी नॉलेज हो सकती है। और AAJ SHAAM आपके पर्सन ना अपने उसी फ्रेंड से आपके बारे में बातें कर रहे हैं, अपने रिलेशनशिप को डिस्कस कर रहे हैं, जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो उनको सॉल्व करना चाहते हैं, उस पर्सन से एडवाइस ले रहे हैं और आपके बारे में काफ़ी सारी ऐसी बातें हो रही हैं कि आप इनको प्यार तो करते हैं बट इनको अच्छे से समझते नहीं हैं, यानी कि आप अपने पार्टनर को सही से समझ नहीं पाए हैं कि ये पर्सन आपसे चाहता क्या है, यानी कि आप ना इस पर्सन के अपोजिट चलते हैं। ये पर्सन आपसे जो कुछ भी कहते हैं इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप उसका अपोजिट ही करते हैं। तो ये पर्सन ना एक अच्छे लीडर भी हो सकते हैं। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि इस पर्सन को जो भी मतलब इंट्यूशंस मिल रही हैं आप दोनों के रिलेशनशिप को लेकर और जो ये पर्सन ना सोच रहा है, आगे की फ्यूचर प्लानिंग कर रहा है आप दोनों के रिलेशनशिप को लेकर, शायद ये चीज़ आपको पसंद नहीं है, यानी कि आप चाहते हैं कुछ और और ये पर्सन चाहता है कुछ और। आपको ऐसा लगता है कि ये पर्सन ना आपकी हर एक्टिविटीज़ पर नज़र रखता है और अपने हिसाब से आपको चलाने की कोशिश करता है। आपको ये चीज़ इस पर्सन की बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है और काफ़ी सारे लोगों के लिए मुझे यहाँ पर ऐसा भी लगता है कि आप दोनों का ब्रेकअप हो चुका है और अगर आप दोनों का ब्रेकअप हो चुका है ना तो ये पर्सन ना काफ़ी अकेलापन और उदासी फील कर पा रहा है।
इस पर्सन को ऐसा लगता है आज शाम की शायद इसके जीवन से जब आप गए हैं तो इसके जीवन से खुशियाँ रूठ गई हैं, क्योंकि एट ऑफ कप्स भी आया है ना यहाँ हमारे पास। तो ये पर्सन ना इस वक्त एकांत में बैठा है और अपने उस फ्रेंड से आपके बारे में बातें कर रहा है कि इनका दिल कहीं नहीं लगता आपके बिना और आप इन्हें अच्छे से समझ नहीं पा रहे हैं। तो आप दोनों की रिलेशनशिप ना काफ़ी आगे तक नहीं चल पाएगी, इस पर्सन को ऐसा लगता है और इस बात का इसको काफ़ी दुख भी है। और यहाँ पर थर्ड पार्टी सिचुएशन भी काफ़ी सारे लोगों के लिए मुझे नज़र आ रही है, क्योंकि यहाँ द सन का कार्ड भी है एंड क्वीन ऑफ वैंड्स भी है। तो यहाँ कोई पर्सन तो ऐसा है जो फ्लर्ट कर रहा है, यानी कि एक पर्सन काफ़ी सीरियस है और दूसरा पर्सन उसके साथ में फ्लर्ट कर रहा है। तो इस बात को भी डिस्कस किया जा रहा है अपने फ्रेंड्स के साथ में कि आप जो है ना शायद इनके साथ फ्लर्ट कर रहे हैं, इस पर्सन को आप पर ट्रस्ट इश्यूज़ हो सकते हैं। इस पर्सन को ये तो लगता है कि आप काफ़ी ऊर्जा से भरे हुए हैं, आप में इनको ना ऐसा एक व्यक्ति दिखता है जो हंसमुख स्वभाव का है, हमेशा ही खुश रहता है और जीवन को खुलकर जीना चाहता है और वो किसी एक पर टिक कर नहीं रह सकता, जिस वजह से इस पर्सन को ना आपसे प्रॉब्लम हो रही है। या फिर ये वाइस वर्सा भी हो सकता है कि आपके पार्टनर का नेचर कुछ इस तरह का है और आपको इनसे ये शिकायतें हो रही हैं, ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं। और यहाँ पर कोई एक पर्सन है जो केयर फ्री नेचर का है और वो ज़्यादा सोचना समझना भी नहीं चाहता है, या तो आपके पार्टनर हैं इस नेचर के या फिर आप हो सकते हैं। तो यहाँ ना एक न्यू बिगनिंग होती हुई मुझे नज़र आ रही है, क्योंकि द फूल का कार्ड हमें इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पर न्यू बिगनिंग तो होने वाली है। आप अपने पार्टनर से अगर जुदा हैं या फिर दूर हैं ना, तो ये पर्सन आपके साथ में न्यू बिगनिंग का सोच रहा है और अपने फ्रेंड से ये बात डिस्कस कर रहे हैं आज शाम। और मुझे ऐसा लगता है कि कम से कम आठ महीने तो लग सकते हैं इस न्यू बिगनिंग को होने में, क्योंकि यहाँ पर ना एक पर्सन काफ़ी उदास और परेशान है। भले ही आप इस वक्त खुश हों या फिर ये खुश हों, आप उदास हों, बट यहाँ पर जो टाइम पीरियड मुझे नज़र आ रहा है न्यू बिगनिंग का, वो आठ महीने ही नज़र आ रहा है। ओके व्यूअर्स, सो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई होगी, कुछ तो क्लैरिटी मिली होगी, कुछ तो रेजोनेट की होगी। मैं मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Bye bye.